Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो directorate of education GNCT of Delhi की तरफ से 30 नवंबर 2021 के लिए मैथ्स की वर्कशीट है। Worksheet number one two one, class four के लिए वर्कशीट है। Learning का आउटकम क्या रहेगा? Draw a circle with given dimensions and name its parts. कि आप एक सर्कल ड्रॉ कर पाएंगे और उसकी जो डायमेंशंस जो भी दी होंगी उस वो आप उन डायमेंशंस के हिसाब से सर्कल ड्रॉ कर पाएंगे और उस सर्कल में जो जो पार्ट्स होते हैं उनके नाम हम लिख पाएंगे। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो पहले हम एक चित्र पहेली करते हैं। ये चित्र एक है और ये चित्र दो है। चित्र दो को चित्र एक जैसा बनाने की कोशिश की गई थी, लेकिन फिर भी इसमें कुछ गलतियाँ रह गई है, तो हमें वो गलतियाँ ढूंढ कर उनको टीचर के साथ शेयर करना है। तो देखो, पहली जो गलती है वो हमारे पास क्या हो जाएगी? तो जो पहली गलती है वो देखो, यहाँ ये स्पॉट नहीं है, यहाँ पर ये है फर्स्ट, फिर सेकंड यहाँ पे भी नहीं है, यहाँ पे है सेकंड, फिर थर्ड क्या हो जाएगा, ये इस तरीके से यहाँ पर घुमा हुआ नहीं है, यहाँ पर ये है, तो ये हो जाएगा थर्ड, ठीक है। और इसके अलावा जो फोर्थ है, फोर्थ क्या हो जाएगा, देखो यहाँ जो ये इसके नथुने बने हुए हैं इन पर ये इस तरीके से डार्क है, बट यहाँ पर ये नहीं है, ठीक है। तो इसके अलावा भी गलतियाँ वो भी आप ढूंढ कर टीचर के साथ शेयर कर सकते हैं। अब हम पढ़ेंगे रंगोली। अंकिता कागज़ पर रंगोली बना रही थी। उसने पेंसिल से एक वृत्त बनाया, लेकिन वह उसे अच्छे से नहीं बना पाई। जब अमित ने देखा तो उसने अंकिता को वृत्त बनाने के लिए प्रकार यानी कि कंपास का प्रयोग करने का सुझाव दिया। अमित ने उसे प्रकार का प्रयोग करना भी सिखाया। तो कैसे करते हैं प्रकार का प्रयोग? पहला क्या होता है, प्रकार यानी कि कंपास का एक सिरा नुकीला होता है, ठीक है। अमित ने दूसरे सिरे में एक पेंसिल लगाई और जो दूसरा सिरा होगा उसमें पेंसिल को लगाना है। फिर उसने वृत्त की त्रिज्या यानी कि रेडियस के अनुसार प्रकार को खोला। तो मान लीजिए वृत्त की त्रिज्या लेनी है तीन सेंटीमीटर, तो स्केल पर एक सिरा जो नुकीला वाला है वो ज़ीरो पर रख के और जो दूसरा पेंसिल वाला उसको तीन तक रख के उसको प्रकार को इस तरीके से खोलना है, ठीक है। उसने प्रकार के नुकीले हिस्से को कागज़ पर रखा और ऊपर से प्रकार को पकड़ा। फिर क्या करना है, जो नुकीला हिस्सा होगा उसको मान लीजिए यहाँ कागज़ पर रखना है और जो पेंसिल वाला और प्रकार को ऊपर से पकड़ लेना है। अब नुकीले हिस्से को घुमाए बिना पेंसिल वाले सिरे को घुमाकर वृत्त बनाया। तो जैसे वो प्रकार का नुकीला हिस्सा ऐसे रखकर ऊपर से प्रकार पकड़कर जो पेंसिल वाला सिरा है उसको घुमाना है, ठीक है। तो उसको घुमाते हुए इस प्रकार से जो है वृत्त जो है बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद अंकिता ने भी अपनी रंगोली में प्रकार की मदद से कई गोल डिज़ाइन बनाए। अब आप भी पैमाने यानी कि स्केल और प्रकार यानी कि कंपास का प्रयोग करते हुए तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर त्रिज्या की लंबाई के वृत्त बनाने का प्रयास कीजिए। तो आपको भी क्या करना है, पहले तीन सेंटीमीटर माप के पैमाने पर यानी कि स्केल पर। तो आप और फिर उसको प्रकार के नुकीले हिस्से को यूँ रख के और पेंसिल को घुमाएँगे इस तरीके से। तो ये हो जाएगा तीन सेंटीमीटर का। तो ये जो ये बीच में रखते हैं जहाँ पे हम अपना नुकीला हिस्सा, इसको हम केंद्र यानी कि सेंटर ऑफ़ सर्कल बोलते हैं। ठीक है? तो और फिर इसके बाद चार सेंटीमीटर लेना। तो अब ये तीन लेने के बाद अब आप चार सेंटीमीटर जितना खोलेंगे प्रकार को, फिर बीच में ऐसे ही रख के और फिर पेंसिल वाले सिरे को घुमाते हुए चार सेंटीमीटर का आप बनाएँगे, उसमें भी ये जो है ये केंद्र यानी कि सेंटर हो जाएगा। और लास्ट में फिर आप क्या करेंगे, स्केल पे छः सेंटीमीटर तक प्रकार खोलेंगे और फिर ये सेंटर इस तरीके से मान के पेंसिल वाले सिरे को घुमाते हुए और ये छः सेंटीमीटर का वृत्त इस तरीके से बनाएँगे और उसमें भी फिर ये क्या हो जाएगा हमारा सेंटर यानी कि केंद्र। प्रत्येक वृत्त का केंद्र यानी कि सेंटर ऑफ़ the circle भी चिन्हित करना है। तो आपको हर जो आप बनाएँगे वृत्त उसमें आपको सेंटर, ये जो ये सेंटर है इसको चिन्हित करना है। तो सी से आप इसको दिखा सकते हो, ठीक है। क्या आप सोचकर बता सकते हो कि एक वृत्त के कितने केंद्र हो सकते हैं? तो एक जो वृत्त होता है उसका सिर्फ और सिर्फ एक ही केंद्र होता है, ठीक है। यानी कि एक ही जगह बीच में रख के तो आप उसकी त्रिज्या के हिसाब से वृत्त बनाएँगे, तो इसलिए कितने केंद्र होते हैं, सिर्फ एक केंद्र होता है। अब आगे देखते हैं, अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि बच्चों को प्रकार की मदद से कागज़ पर रंगोली के विभिन्न डिज़ाइन बनाने के लिए प्रेरित कीजिए। और इसी के साथ साथ कोरोना से बचने के लिए कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहनना ज़रूरी है। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।